हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं class eleventh NCERT chapter one में जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो दोस्तों, वस्तुनिष्ठ प्रश्न जितने भी हैं वो हम आप आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों, हम आज सीधे अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसमें पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, द्विपद नामकरण पद्धति किसने दिया। देखिए जो दोस्तों, जो बाइनोमिनल नॉमेनक्लेचर पद्धति है इसको किसने दिया था? तो सबसे पहले कैरोलस लिनियस नामक साइंटिस्ट ने क्या दिया था, द्विपद नामकरण की पद्धति दिया था। चलिए दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चिड़ियाघर में कैसे प्राणियों को रखा जाता है? देखिए दोस्तों, जो जू होती है, चिड़ियाघर होती है या जंतु उद्यान होते हैं, उनमें सभी जीवित प्राणियों को रखा जाता है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वर्गीकरण की मूलभूत इकाई क्या होती है? तो दोस्तों, वर्गीकरण की जो मूलभूत इकाई होती है उसको हम क्या कहते हैं, जाति होती है। और जाति जो है दोस्तों, इसको क्या कहते हैं, स्पीसीज कहते हैं। तो स्पीसीज जो है वर्गीकरण की मूलभूत इकाई होती है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक प्रभाग का निर्माण निम्न के संयोजन से होता है। देखिए दोस्तों, एक प्रभाग, प्रभाग को हम इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों डिवीजन। और ये प्रभाग शब्द जो है दोस्तों, यदि इसको हम जंतुओं में, जंतुओं में यदि हम देखें तो इसको हम क्या बोलते हैं, फाइलम बोलते हैं। फाइलम मतलब होता है दोस्तों संघ। और यदि हम प्लांट की भाषा में जाते हैं, जब हम पादपों में यदि बात करते हैं तो पादपों में वहां संघ की जगह क्या हो जाता है, इसको हम प्रभाग कहते हैं या इसको हम डिवीजन कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर है वर्ग। कई सारे क्लास मिलके क्या बनाते हैं दोस्तों, एक प्रभाग का निर्माण करते हैं और फिर कई सारे प्रभाग मिलके एक जगत बनाते हैं। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई क्या है? देखिए दोस्तों, जो लार्जेस्ट यूनिट है क्लासिफिकेशन की वो क्या है, किंगडम, या हम इसको बोल दें तो जगत। देखिए दोस्तों, वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई क्या है, जगत है या, या किंगडम है। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रत्येक जीव के लिए अनिवार्य है। देखिए दोस्तों, इसका आंसर क्या है, मृत्यु। तो मृत्यु दोस्तों प्रत्येक जीवों के लिए क्या है, अनिवार्य है। चलिए दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई क्या है, यानी स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ वर्गीकरण। देखिए दोस्तों, जो जाति होती है या स्पीसीज होती है वो क्या होती है, वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई होती है। और इसके साथ ही साथ वर्गीकरण की क्या होती है, मूलभूत इकाई भी क्या होती है, वर्गीकरण की सबसे मूलभूत इकाई भी क्या होती है, जाति होती है। और सबसे बड़ी इकाई दोस्तों हमने क्या देखा, सबसे बड़ी इकाई क्या होती है, जगत होती है या किंगडम। चलिए दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, श्वसन कैसी प्रक्रिया है? तो दोस्तों श्वसन जो है एक कैसी प्रक्रिया होती है? एक मेटाबॉलिज्म क्रिया होती है या उपापचयी क्रियाएं होती है। चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, काल प्रभावन का अध्ययन क्या कहलाता है? देखिए दोस्तों काल प्रभावन को हम क्या कहते हैं? वयता भी कहते हैं। तो दोस्तों काल प्रभावन क्या होता है कि प्रत्येक जीव क्या होता है कि उसकी उम्र बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, उसकी शारीरिक क्षमता यानी उसके कार्य करने की जो क्षमता है वो धीरे धीरे क्या हो जाती है, कम होने लगती है। ठीक है दोस्तों, तो इसी को हम क्या कहते हैं, काल प्रभावन कहते हैं। तो दोस्तों काल प्रभावन के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, तो जीरांटोलॉजी कहते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, काल प्रभावन का सिद्धांत किसने दिया? देखिए दोस्तों काल प्रभावन का जो सिद्धांत है सबसे पहले किसने दिया था, मैक्स रूबनर, रूबनर नामक साइंटिस्ट ने दिया था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, सबसे अंत में मरने वाली कोशिकाएं होती है। तो सबसे अंत में मरने वाली कोशिकाएं कौन सी होती है दोस्तों? तो मस्तिष्क की कोशिकाएं जो होती है सबसे अंत में क्या होती है, मरती हैं या समाप्त होती हैं। चलिए दोस्तों ये जो मस्तिष्क की कोशिकाएं हैं इनमें क्या होता है, विभाजन नहीं पाया जाता है। और यही कारण है दोस्तों कि यदि हमारे मस्तिष्क में कहीं भी चोट लग जाती है तो हमारे बचने की संभावनाएं बाकी जगहों में लगने की अपेक्षा के अनुरूप कम होती है, या यहाँ पे चोट लगने पर आदमी जल्दी खत्म होने की संभावना होती है आदमी की। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उपापचय किसे कहते हैं? देखिए दोस्तों जो मेटाबॉलिज्म होती है वो क्या कहलाती है, तो इसका आंसर क्या होता है दोस्तों? देखिए कोशिका में होने वाली संपूर्ण रासायनिक क्रियाओं को हम क्या कहते हैं दोस्तों, उपापचय या मेटाबॉलिज्म कहते हैं। यानी हमारे शरीर के अंदर जितनी भी रासायनिक क्रियाएं होंगी हम उनको क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म कहते हैं या उपापचयी क्रियाएं कहते हैं। चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया क्या कहलाती है? देखिए दोस्तों जो उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया होती है वो क्या कहलाती है, उत्तेजनशीलता कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, कई कुल मिलकर आपस में क्या बनाते हैं? देखिए दोस्तों कई सारी फैमिलीज मिलकर आपस में क्या करती हैं, एक ऑर्डर का निर्माण करती हैं या एक गण का निर्माण करती हैं। और कई सारे गण मिलकर आपस में क्या करते हैं दोस्तों, एक क्लास का निर्माण करते हैं या वर्ग का निर्माण करते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों जो हमारा सजीव तंत्र होता है या लिविंग सिस्टम होता है वह एक प्रकार का क्या होता है? तो चलिए दोस्तों जो हमारा सजीव तंत्र होता है यह किस प्रकार का तंत्र होता है, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों खुला तंत्र या एक ओपन सिस्टम होता है हमारा सजीव तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों, विषाणु होते हैं। देखिए दोस्तों क्या है क्वेश्चन, क्या कह रहा है, विषाणु होते हैं या वायरस क्या होते हैं। तो वायरस क्या होते हैं दोस्तों, इनको हम सजीव व निर्जीव के बीच की कड़ी कहते हैं। देखिए इनको हम क्या कहते हैं, connecting link between living and non living, इनको क्या कहते हैं, सजीव व निर्जीव के मध्य की कड़ी कहते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, स्पीसीज प्लांटेरम नामक पुस्तक किसने लिखी? देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर है कैरोलस लीनियस। स्पीसीज प्लांटेरम जो है दोस्तों कैरोलस लीनियस की बुक है। इसके अलावा और जेनेरा प्लांटेरम सिस्टेमा नेचुरी भी कैरोलस लिनियस की ही बुक है दोस्तों, आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों आप अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वैज्ञानिकों ने पादपों के नाम अधिकांशतः लैटिन भाषा में दिए हैं क्यों? देखिए दोस्तों, जो वैज्ञानिकों ने पादपों के जितने भी बोटेनिकल नेम या कि नामकरण में जितने भी नेम दिए हैं उनमें ज़्यादातर क्या किया है, लैटिन भाषा का यूज करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होता है दोस्तों कि लैटिन जो है तो एक मृत भाषा होती है, और जब मृत भाषा है तो इसलिए इसमें परिवर्तन बहुत कम होता है, इसीलिए ज़्यादातर वैज्ञानिकों ने अधिकांशतः नाम किसमें दिए हैं, लैटिन भाषा में दिए हैं। चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एस आई का पूरा नाम क्या होता है? चलिए दोस्तों तो बी एस आई का पूरा नाम देख लेते हैं। इसका राइट आंसर है बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। देखिए दोस्तों इसका पूरा नाम क्या है, बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। चलिए दोस्तों हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो दोस्तों देखिए क्या क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वनस्पति उद्यान कहाँ है? नेशनल बॉटेनिकल गार्डन कहाँ है दोस्तों? ये है लखनऊ में है। चलिए दोस्तों तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक कमेंट करें और शेयर करें, साथ ही साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।